नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं यूपीपीएससी और RO ARO के लिए सेट नंबर आठ। इससे पहले हमने सात सेट इसके करा दिए हैं और ये फुल लेंथ टेस्ट मिल जाते हैं आपको। इसमें मिल जाते हैं 150 क्वेश्चन सामान्य ज्ञान के और ये टेस्ट नंबर हो जाता है हमारा आठ। इससे पहले टेस्ट अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको सारे टेस्ट मिल जाएंगे और वहाँ जो है 150 जो है फुल लेंथ के टेस्ट भी मिल जाते हैं आपको और वहाँ पर जो है आपको मिल जाते हैं शॉर्ट टेस्ट जो आपके 30 प्रश्नों के होते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा वो कुछ हो जाता है इस तरह से। ये पॉलिटी का टेस्ट हो जाता है हमारा। पॉलिटी के हम डेढ़ सौ क्वेश्चन कराने वाले हैं और इसमें जितने भी आपके करंट के क्वेश्चन आएंगे वो सब आपको स्किप करने हैं, ठीक है। करंट जो है इसमें से आपको नहीं लेना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस अधिनियम में भारत को ब्रिटिश अधिकृत भारत कहा गया है? ब्रिटिश अधिकृत भारत कहा गया है किस अधिनियम में? सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट या 1833 का चार्टर्ड अधिनियम या फिर अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम। कौन सा वो अधिनियम हो जाता है जिसके तहत ब्रिटिश अधिकृत भारत कहा गया है भारत को? अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है option number B. Pitt's India जो अधिनियम है सत्रह सौ चौरासी में आया था, ये आप सभी जानते हैं, ठीक है। और इसमें जो है भारतीय अधिकृत प्रदेशों को पहली बार ब्रिटिश अधिकृत प्रदेश कहा गया था, ठीक है। इतनी बात आपको इससे समझ लेनी है। और ये जो अधिनियम था इसका जो उद्देश्य था वो था सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग की कमियों को दूर करना। ये जो आया था आपका सत्रह सौ तिहत्तर में, इसकी कमियों को दूर करने के लिए दोबारा से पिट्स इंडिया एक्ट को लाया गया था, ठीक है। इतनी बात आपको यहाँ से समझ लेनी है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, साइमन आयोग के भारत आने का मुख्य उद्देश्य क्या था? साइमन आयोग के भारत आने का मुख्य उद्देश्य तो ये हो जाता है 1919 के अधिनियम की सफलता का पता लगाना। 1919 का जो अधिनियम आया था कौन सा था? तो वो था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। ये कब आया था? ये आया था आपका 1919 में। इसी से मिलता जुलता एक और आ जाता है आपका, वो आ जाता है 1909 में, वो होता है मार्ले मिंटो सुधार, ठीक है। वो 1909 में आया था और ये 1919 में आया था। इस तरह से जो है आप इसको याद रख सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका बी। 1919 का जो अधिनियम की सफलता का पता लगाने के लिए 1927 में आ जाता है आपका साइमन कमीशन, ठीक है। और साइमन कमीशन को का काम क्या था? तो साइमन कमीशन का काम था 1919 के अधिनियम की सफलता का पता लगाना, ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। साइमन कमीशन में कितने सदस्य थे ये भी आपसे पूछ लिया जाता है। साइमन जो समिति आई थी उसमें आ जाते सात सदस्य उसमें थे आपके। अनुसूची एवं उसके विषय के साथ सुमेलित नहीं है। कौन सी अनुसूची हो जाती है जो उसके विषय के साथ सुमेलित नहीं है, वो आपको बताना है। अनुसूची चार की बात करेंगे, ये राज्यसभा सदस्यों से संबंधित हो जाती है। अनुसूची सात की बात करेंगे, ये विषयों का जो विभाजन है उससे संबंधित हो जाती है। अनुसूची आठ जो है ये आपकी मंत्रियों की शपथ से संबंधित नहीं है, ये गलत हो जाएगा। और अनुसूची आठ में क्या है, तो इसमें जो है भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है, ये आपको याद रखना है। भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है अनुसूची आठ में। अनुसूची दस में ये दह से दस और दह से दल बदल कानून, ठीक है, इस तरह से जो है ये आपके करेक्ट हो जाएंगे। आपसे पूछा गया था कौन सा सुमेलित नहीं है, केवल सी हो जाएगा जो आपका सुमेलित इसमें से नहीं है। और ये जो अनुसूची आठ है इसमें दिया गया है जो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से और तीन सौ इक्यावन तक, ये किससे संबंधित है, तो ये भारतीय भाषाओं से संबंधित है। तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक ये भाग कौन सा हो जाता है, तो भाग हो जाता है ये सत्रह, ठीक है, संविधान के भाग सत्रह हो जाता है। अनुच्छेद हो जाता है तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन और अनुसूची हो जाती है ये आपकी आठ। एक ही क्वेश्चन में आपकी सारी चीज़ें क्लियर यहाँ पर हो गई हैं। भारत के संविधान के प्रस्तावनों में संविधान को अपनाने की किस तिथि का उल्लेख है? संविधान को अपनाने की किस तिथि का उल्लेख किया गया है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है चार और वो जो डेट है वो हो जाती है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, ठीक है, ये हो जाती है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास संविधान को अपनाने की तिथि का उल्लेख है भारतीय संविधान के प्रस्तावनों में। और इसको पूर्ण रूप से कब लागू किया गया था, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाता है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। प्रस्तावना उद्देश्य संकल्प पर आधारित है जिसे तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में पेश किया गया था, ठीक है, ये थी आपकी प्रस्तावना। और इसको जो है फिर बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार किया गया। कब, तो बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को इसको जो है यहाँ पर स्वीकार कर लिया जाता है और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा इसको अपना लिया जाता है। इतनी बात भी आपको यहाँ से समझ लेनी है। और पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाता है इसको छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के स्रोत के रूप में असत्य है। असत्य कौन सा हो जाएगा भारतीय संविधान के स्रोत के रूप में? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा पाँच। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन आपको देख लेने हैं। इस सेट में आपको मिल जाते हैं टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन और ये सारे वो क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षाओं में कहीं ना कहीं पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है।
उपराष्ट्रपति का पद जो है अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ये करेक्ट हो जाएगा। आप सभी जानते हैं जो उपराष्ट्रपति का पद है ये लिया गया है अमेरिका के संविधान से। संघीय ढांचा इस कनाडा से लिया गया है, ये हम सभी जानते हैं। एकल नागरिकता ये ब्रिटेन से ली गई है, ये भी हम सभी जानते हैं। और नीति निदेशक तत्व जो है ये ऑस्ट्रेलिया से नहीं लिए गए हैं, नीति निदेशक तत्व लिए गए हैं ये आयरलैंड से। ठीक है, इतनी बात आपको सभी को समझ लेनी है इस क्वेश्चन से। एक क्वेश्चन है और चार जो है आंसर हमने बता दिए आपको, चार पॉइंट आपके क्लियर हो जाते हैं यहाँ से। अगर ये क्वेश्चन वन डे एग्जाम में दिया जाएगा तो वन डे एग्जाम में या तो आपसे ये पूछा जाएगा, या आपसे ये पूछा जाएगा, या आपसे ये पूछा जाएगा, या फिर आपसे ये पूछा जाएगा। ठीक है, यहाँ से चार क्वेश्चन आपके क्लियर हो रहे हैं एक क्वेश्चन से। उपराष्ट्रपति के चुनाव के नामांकन के लिए कितने प्रस्ताव और अनुमोदक होना चाहिए? उपराष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो नामांकन के लिए कितने तो प्रस्ताव होने चाहिए और कितने अनुमोदक होने चाहिए? तो उसके लिए ज़रूरत होती है बीस प्रस्तावक और बीस अनुमोदकों की। ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी जो है आप इसका रेशियो मान सकते हैं, इस तरह से आप इसको याद भी रख सकते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी हो जाता है उपराष्ट्रपति के चुनाव में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है केंद्र राज्य संबंध के बारे में सुमेलित नहीं है। केंद्र और राज्य के संबंधों के बारे में कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। दो सौ तिरसठ अंतर्राज्यीय परिषद से संबंधित हो जाता है। दो सौ अस्सी में आपका आ जाता है वित्त आयोग, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। अनुच्छेद दो सौ अस्सी में क्या आएगा, या फिर आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि वित्त आयोग को जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है, तो ये दो सौ अस्सी हो जाता है अनुच्छेद। अनुच्छेद दो सौ उनासी ए ये जीएसटी हो जाता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, यहाँ से दो सौ सेवेंटी नाइन ए में रखा गया है आपका जीएसटी को। ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और अनुच्छेद दो सौ पिछहत्तर में बिहार को विशेष संदर्भ का दर्जा जो है ये आपका हो जाता है गलत। ठीक है, गलत क्यों हो जाएगा? तो दो सौ पिछहत्तर में जो है केंद्र सरकार द्वारा राज्य को अनुदान दिए जाने का प्रावधान है, बिहार को नहीं है, ये राज्यों को अनुदान देने का प्रावधान किया गया है आपका दो सौ पिछहत्तर में। ठीक है, क्या हो जाता है, राज्यों को अनुदान दिया जाएगा दो सौ पिछहत्तर के तहत। ठीक है, आपसे पूछा कौन सा सुमेलित नहीं है तो डी हो जाएगा, केवल जो सुमेलित नहीं है, बाकी आपके सभी जो है यहाँ पर करेक्ट दिए हुए हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह के बेहतरीन टेस्ट जो है आपको देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। ठीक है, अभी एग्जाम में जो है लगभग तीन महीने का समय है, लेकिन आपको जो है अपनी तैयारी में लगे रहना है और आपको जो है कुछ भी नहीं छोड़ना है, सभी को आपको पढ़ लेना है। ठीक है, समय तीन महीने का काफ़ी होता है आपकी तैयारी के लिए। एक सौ पचास क्वेश्चन के ये फुल लेंथ टेस्ट चल रहे हैं हमारे चैनल पर, और यहाँ से जो है हम आपको लगभग सौ के आसपास टेस्ट करा देंगे।
क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा आठ, पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत भारत में ग्राम शासन एक दृष्टांत है। पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत भारत में ग्राम शासन एक दृष्टांत है। कौन सा हो जाएगा? स्थानीय स्वशासन का, प्रतिनिधिक मूलक शासन का, जनवादी लोकतंत्र का या प्रत्यक्ष लोकतंत्र का। क्वेश्चन नंबर आठ है और आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत भारत में ग्राम शासन एक दृष्टांत हो जाता है स्थानीय स्वशासन का। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। नौ नंबर हो जाएगा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। राज्य लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष है उनका कार्यकाल कितना होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, करेक्ट आंसर आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। तो इनका जो करेक्ट आंसर होता है वो हो जाएगा छः वर्ष या फिर बासठ वर्ष की आयु तक राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। छः वर्ष तक हो सकता है, छः वर्ष भी हो जाते हैं, या फिर उनकी जो आयु है वो होनी चाहिए बासठ वर्ष तक की, ठीक है, वो जो है अध्यक्ष बने रह सकते हैं। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाता है यहाँ पर करेक्ट। पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेदों के उपबंध पर की जाती है? पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति की जाती है अनुच्छेदों के किस उपबंध पर की जाती है यह आपको बताना है। अनुच्छेद 240, 340, 272 या फिर 290। तो ये जो होती है ये हो जाएगी आपके अनुच्छेद 340 पर, ठीक है। पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद 340 के उपबंध पर की जाती है। ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाता है यहाँ से करेक्ट आंसर। राष्ट्रीय वित्त आयोग की रिपोर्ट संसद के पटल पर कौन प्रस्तुत करवाता है? जो राष्ट्रीय वित्त आयोग की रिपोर्ट है संसद के पटल पर कौन प्रस्तुत करवाता है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति जो है इस काम को कराएंगे। और राष्ट्रपति द्वारा प्रदत्त अन्य कोई विशिष्ट निर्देश जो देश के सुदृढ़ वित्त वित्त के हित में हो, आयोग अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है, जिसे राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों में रखा जाता है इसी पटल पर। धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? धन विधेयकों की बात हो रही है, ये विशेष प्रक्रिया है किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये हो जाती है धन विधेयकों की 109 में, 109 हो जाता है ये, और ये हो जाता है आपका धन विधेयकों से संबंधित, ठीक है। और 110 की बात की गई है तो ये धन विधेयक की जो परिभाषा है, यहाँ परिभाषा बताएगा 110 में। 112 में आपका वार्षिक वित्तीय विवरण यानी जिसको आप बजट कहते हैं, 112 में हो जाता है आपका बजट। और 280 में हम बता चुके हैं आपको, 280 में आपका वित्त आयोग आ जाता है।
ठीक है, सारी चीज़ें हमने आपको क्लियर कर दी हैं। 109 आपसे पूछा गया था, ये अब हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया संविधान के 109 में वर्णित है। नीति निदेशक सिद्धांत के बारे में सही सुमेलित नहीं है। जो नीति निदेशक तत्व हैं उनके सिद्धांत के बारे में एक जो है सुमेलित इनमें से नहीं है, वो कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद उनतालीस डी की बात करेंगे तो समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाएगा, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अनुच्छेद 40 ये कई बार वनडे एग्जाम में ट्रेंड करता है क्वेश्चन, ये पंचायती राज से संबंधित हो जाता है अनुच्छेद 40। ठीक है, ये ट्रेंडिंग क्वेश्चन है और ये कई बार जो है आपकी परीक्षाओं में पूछा गया है। अनुच्छेद 44 एक समान नागरिकता की बात करेगा। ठीक है, अनुच्छेद जो 44 है, 44 चार चार आ रहे हैं दो बार, ये और ये बराबर है, तो यहाँ भी जो है ये बराबर की बात करता है, यानी समान है, यहाँ भी समान है, यहाँ भी समान है, तो समानता की बात करेगा। इस तरह से जो है आप थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। ठीक है, एग्जाम में। और आपसे पूछा कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इनमें से कोई सा भी जो है, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो सारे जो है यहाँ पर सुमेलित दिए गए हैं। ठीक है, सभी सुमेलित हैं और इनमें से ऐसा एक भी नहीं है जो इनमें से सुमेलित नहीं है। ठीक है, सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और ये वो हैं जो वनडे एग्जाम में भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के नागरिक का मूल कर्तव्य नहीं है? इनमें से कौन सा है जो भारत के नागरिक का मूल कर्तव्य नहीं है? जन संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का सत्याग करना, तो ये तो हो जाता है। ठीक है, मूल कर्तव्य ये तो हो जाएगा भाई, जन जो संपत्ति है, जो सार्वजनिक संपत्ति है उसकी रक्षा करना और हिंसा का जो है बिल्कुल त्याग कर देना, ये तो हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को बनाए रखना और उसकी रक्षा करना, ये भी हमारा जो है हर नागरिक का एक कर्तव्य हो जाना चाहिए। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। परिवार नियोजन अपनाना एवं जनसंख्या नियंत्रण करना, तो ये कहीं भी जो है आपका मूल कर्तव्य से संबंधित नहीं है और ये हो जाता है आपका गलत। आपका पूछा गया था कि मूल कर्तव्य कौन सा नहीं है, तो इसी हो जाएगा जो आपका मूल कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आएगा। वैज्ञानिक मनोदशा, मानवता तथा जांच सुधार का भाव विकसित करना, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पहला करेक्ट हो जाता है, दूसरा करेक्ट हो जाता है और एक आपका चार नंबर भी करेक्ट हो जाता है। सी हो जाएगा जो आपका हो जाता है यहाँ पर सही आंसर। निम्नलिखित को पंचायती राज के संदर्भ में सुमेलित कीजिए। पंचायती राज के संदर्भ में सुमेलित करना है, वो कौन सा हो जाएगा? सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची दो दी गई है। तो सबसे पहले हो जाती है जो पंचायत का गठन होता है, वो किसके सम, वो कौन सा अनुच्छेद हो जाता है पंचायत के गठन से संबंधित।
तो पंचायत का जो गठन हो जाएगा वो हो जाता है आपका अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी में, ठीक है। वित्त आयोग आ जाता है दो सौ तैंतालीस एक में। स्थानों का जो संरक्षण है ये आ जाता है आपका दो सौ तैंतालीस डी में। निर्वाचन आयोग की बात करेंगे, निर्वाचन हो जाता है आपका दो सौ तैंतालीस के में। इस तरह से आपका ए का तीन हो जाएगा, ए का तीन दिया गया है आपका दो ऑप्शन में, बी का एक हो जाएगा और बी का एक दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर दिया गया है सी में। सी का हो जाता है चार और डी का हो जाता है हमारा दो। इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। संसद के किसी सदस्य की अयोग्यता के संबंध में किसका निर्णय अंतिम माना जाता है? किसका निर्णय अंतिम माना जाएगा ये आपको बताना है। तो ये माना जाता है निर्वाचन आयोग के परामर्श के बाद दिया गया राष्ट्रपति का निर्णय। ये माना जाता है संसद के किसी भी सदस्य की अयोग्यता के संबंध में अंतिम निर्णय। संविधान संशोधनों के बारे में सुमेलित नहीं है, कौन सा हो जाएगा जो संविधान संशोधनों के बारे में सुमेलित नहीं दिया गया है? 101 की बात करेंगे, ये जीएसटी से संबंधित हो जाता है। 101 रुपये का जो है शगुन दिया जाता है जीएसटी में, ठीक है। इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। 103 ईडब्ल्यू से संबंधित है, 103 और तीन अक्षर दिए गए हैं ई डब्ल्यू एस, ठीक है, ई डब्ल्यू एस तीन अक्षर दिए गए हैं और 103 नंबर का हो जाता है। ये दिया जाता है जनरल को 10% आरक्षण, जनरल को यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन हो जाता है ई डब्ल्यू एस, ठीक है, इनको 10% जो है आरक्षण दिया गया है और ये हो जाता है आपका तीन से संबंधित। 104 की बात करेंगे, ये हो जाता है एंग्लो इंडियन आरक्षण जो है समाप्त हो जाता है 104 के अंतर्गत। और सोवा जो है एस सी एस टी सेवकों की पदोन्नति, तो ये कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। जो सोवा हो जाता है भूमि के सीमा समझौते और 2011 के प्रोटोकॉल का अनुसरण करता है, ठीक है। संविधान संशोधन है ये कहीं ना कहीं भूमि सीमा समझौते से संबंधित आपका हो जाता है। संघ लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? कौन सा सत्य हो जाता है संघ लोक सेवा आयोग के संबंध में? तो इसमें सत्य हो जाता है आयोग अपनी सेवा आयोग कार्मिक मंत्रालय के अधीन है। आयोग अपनी सेवा आयोग कार्मिक मंत्रालय के अधीन है। बी नंबर हो जाता है यहाँ पर आपका करेक्ट, ठीक है। आपसे पूछा गया था संघ लोक सेवा आयोग के संबंध में सत्य कथन।
भारतीय संसद किस रीति के प्रशासन यानी एडमिनिस्ट्रेशन पर नियंत्रण करती है? भारतीय संसद करती है नियंत्रण, और ये किस तरह से करती है वो आपको बताना है। तो ये हो जाता है इसका संसदीय समिति के माध्यम से प्रशासन पर जो है नियंत्रण करती है भारतीय संसद। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। भारतीय राजनीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? भारतीय राजनीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं, ये आपको बताना है। तो इनमें जो आपका करेक्ट आंसर हो जाता है, राष्ट्रपति संसद के किसी एक सदन के सत्राधीन न होने पर ही अध्यादेश जारी कर सकते हैं। ठीक है, बी हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। और बाकी जो है आपके सभी गलत दिए गए हैं। योजना आयोग की जवाबदेही संसद के प्रति है, तो योजना आयोग की जो जवाबदेही है वो संसद के प्रति नहीं है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित यहाँ पर नहीं है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा इक्कीस, सुमेलित कौन सा नहीं है? संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं। प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो जाते हैं। संघ शक्ति समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाते हैं। झंडा समिति की बात की गई है तो सरदार पटेल नहीं है झंडा समिति के। झंडा समिति के कौन अध्यक्ष हो जाते हैं? तो ये हो जाते हैं राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं झंडा समिति के अध्यक्ष। इस तरह से आपका सुमेलित नहीं है तो डी हो जाएगा जो आपका सुमेलित नहीं है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। ठीक है, तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट। राष्ट्रपति जो है संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा और संसद जो है राष्ट्रपति और सदनों से मिलकर बनेगी। संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी, तो ये भी आपका कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से जो है संसद उनके बिना नहीं चलेगी और ये सदन का सदस्य भी नहीं होता है राष्ट्रपति। तो दोनों आपके यहाँ करेक्ट दिए गए हैं और दोनों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में, यही हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, आपसे पूछा गया था सही उत्तर कौन सा है, तो बी हो जाएगा आपका यहाँ पर सही उत्तर।
भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता हैं। कौन हो जाते हैं भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता? तो ये हो जाते हैं attorney attorney general of India. ये कौन हो जाएंगे? भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता हो जाते हैं भारत के अटॉर्नी जनरल। ठीक है, इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो जाता है। और इनको क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है भारत का न्यायवादी, भारत का महान्यायवादी इनको कहा जाएगा, महान्यायवादी। ठीक है, इनका उल्लेख की बात करेंगे तो ये हो जाता है छिहत्तर तीन में जो है इनका उल्लेख आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, छिहत्तर में तीन के अनुसार जो है महान्यायवादी का जो है उल्लेख आपको देखने को मिल जाएगा। और महान्यायवादी अपने कर्तव्य पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार इनको होता है, ये कहीं पर जाकर भी सुनवाई कर सकते हैं। निम्नलिखित में से राज्यसभा के विषय में कौन सही है? राज्यसभा के विषय में कौन सही है? सही आपसे पूछा गया है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और यह कूट से जो है आपको सही उत्तर का चयन करना है। राज्यसभा के बारे में कौन सा आपका सही हो जाएगा? यह भंग नहीं की जा सकती है, तो ये तो कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा। राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है। इसमें क्या होता है? तो इसमें जो है एक तिहाई जो आपके एक तिहाई जो सदस्य होते हैं वो उनको वो जो है आपके चले जाते हैं और अगले एक तिहाई जो है फिर आ जाते हैं। ठीक है, इस तरह से जो है आप इसको याद रखेंगे। संसद राज्यसभा जो है कभी भंग नहीं होगी और इसके जो सदस्यों का कार्यकाल होता है वो होता है छः वर्ष का। ठीक है, और प्रत्येक दो वर्ष बाद जो है एक तिहाई सदस्यों का जो कार्यकाल वो समाप्त हो जाता है और अगले एक तिहाई जो उसमें फिर ऐड हो जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से जो है एक सर्च जो आपकी राज्यसभा है वो कभी भंग नहीं होती, वो चलती रहती है। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है तो ये गलत हो जाएगा, छः वर्ष का कार्यकाल होता है इसका। ठीक है, हम आपको अभी बता चुके हैं छः वर्ष का कार्यकाल हो जाएगा, हर दो वर्ष पर जो है एक तिहाई सदस्य जो है वो जाते रहेंगे। प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और इसके सदस्य 25 वर्ष से कम आयु के नहीं होंगे। और ये जो है आपका गलत दिखाया गया है क्योंकि जो राज्यसभा होती है उसके सदस्यों का जो कार्यकाल है, जो सदस्य होते हैं उनकी जो उम्र है वो लगभग तीस साल जो है होनी चाहिए। ठीक है, सदस्यों की आयु कम से कम तीस वर्ष होना जरूरी है राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए। तो आपका केवल दो इसमें से करेक्ट दिए गए हैं, एक तो आपका एक नंबर दिया गया है और एक आपका तीन नंबर, और एक और तीन जिसमें है वही आपका सही हो जाएगा। एक और तीन दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। ठीक है, ये हो जाता है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर।
निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आकस्मिकता निधि से संबंधित है? जो आकस्मिक निधि होती है उससे संबंधित हो जाता है, वो कौन सा हो जाएगा अनुच्छेद? ये इस तरह के क्वेश्चन है जो आपकी सभी परीक्षाओं के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं है आप जो है UPPSC RO ARO या फिर लोअर और कोई सा भी जो है आप एग्जाम दे रहे हैं, सभी के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। जिसमें भी ये क्वेश्चन आपसे वनडे एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और इसमें भी पूछे जाते हैं। P C S, P S C, R O R O इसमें जो है डीप करके क्वेश्चन केवल आपसे पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 25 हो जाएगा और आपसे पूछा गया भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो आकस्मिक निधि से संबंधित हो जाएगा? तो आकस्मिक निधि से संबंधित हो जाता है आपका दो सौ सड़सठ, टू सिक्स सेवन, ये हो जाता है आपका आकस्मिक निधि से संबंधित। और आकस्मिक निधि की जो है स्थापना का प्रावधान करता है और राष्ट्रपति के जो नियंत्रण में होती है ये, ठीक। सामान्य वित्तीय विधेयक में चरण सम्मिलित हैं। जो सामान्य वित्तीय विधायन होता है उसमें चरण सम्मिलित हो जाते हैं, कौन कौन से? तो ये हो जाता है बजट का प्रस्तुतिकरण हो जाएगा, बजट पर चर्चा भी हो जाती है, विनियोग विधेयक को पारित करना भी हो जाता है और लेखानुदान जो है इसमें नहीं होगा, वित्त विधेयक को पारित करना भी हो जाता है, ठीक है। ये हो जाता है सामान्य वित्तीय विधायन में चरण, ठीक है। लेखानुदान का जो है इसमें प्रावधान नहीं किया गया है। आपसे पूछा गया था इनमें से कौन सा जो है चरण सम्मिलित है, तो चार आपके सम्मिलित हो जाएंगे, एक दो तीन और पाँच। चार वाला जो है वो आपका एलिमिनेट हो जाएगा और इस तरह से आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है एक दो तीन और पाँच। ये दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। चार वाले जो हैं आप एलिमिनेट आपके कर सकते हैं। क्वेश्चन आ गया है एक और इम्पोर्टेंट इस प्रोटेम स्पीकर से। प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है, जो प्रोटेम स्पीकर बनाए जाते हैं कुछ समय के लिए, उनका जो है कर्तव्य क्या होना चाहिए। और ये जो प्रोटेम स्पीकर है ये बनाया जाता है आपका जब तक नवनिर्वाचित सदन में लोकसभा का अध्यक्ष के चुनाव नहीं होता है। चुनाव से पूर्व जो है सदन को सामान्यतः चलाने के लिए एक जो है वरिष्ठतम सदस्य की जरूरत होती है और उसको जो है प्रोटेम स्पीकर कहा जाएगा। तो ये जो है स्पीकर की अनुपस्थिति में सदन की कार्रवाई को नहीं संचालन करेगा, ये आपका गलत हो जाएगा, ये उसका संचालन नहीं करेगा। सदस्यों को शपथ दिलाना, तो ये आपका हो जाता है केवल सदस्यों को शपथ दिला सकता है, ठीक है। और स्थानापन्न रूप से स्वीकार स्पीकर का कार्य करना जब स्पीकर के चुनाव की संभावना ना हो, और ये भी आपका हो जाता है गलत। केवल सदस्यों के चयन प्रमाण पत्रों को चेक करना ही कि वो सही है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। प्रोटेम स्पीकर का केवल एक सबस एक जो है कर्तव्य हो जाता है और वो हो जाता है सदस्यों को शपथ दिलाना यहाँ से।
निम्न में से कौन सा सुमेलित है? निम्न में से कौन सा सुमेलित है वो आपको बताना है। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी हैं। बाईसवें पूछे गए हैं, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी, तो ये आपका हो जाता है करेक्ट। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजकुमार हो, राजीव कुमार हो जाते हैं। नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक ये गिरीश चंद्र मुर्मू हो जाते हैं। और इस तरह से जो है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका हो जाता है करेक्ट। ठीक है, सभी जो है यहाँ पर सुमेलित दिए गए हैं। यह धन विधेयक है, इसका निर्णय कौन करता है? धन विधेयक का निर्णय कौन करेगा? तो धन विधेयक का निर्णय करता है लोकसभा अध्यक्ष। वो बताएगा कोई जो है विधेयक है वो धन विधेयक है या फिर नहीं है। ठीक है, और इसका जो प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 110 में इसका जो है रखा जाता है। ठीक है, 110 के 3 के अनुसार लोकसभा अध्यक्ष द्वारा तय किया जाएगा, उसका जो है जो उसका निर्णय होता है वो अंतिम होता है लोकसभा अध्यक्ष का। ठीक है, धन विधेयक है या फिर नहीं है वो ही तय करेगा। भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन हो जाता है? तो ये हो जाते हैं प्रथम कानून मंत्री बी आर अंबेडकर। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर इसके मंत्रिमंडल के कानून मंत्री हो जाते हैं। और स्वतंत्रता के पश्चात डॉक्टर बी आर अंबेडकर विधि मंत्री बने थे, विधि यानी कानून मंत्री बने थे। केंद्र सरकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केंद्र सरकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। दो जो है कथन दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें से सही कौन सा हो जाता है। भारत के संविधान में उपबंध है कि समस्त कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से केवल लोकसभा के ही आसीन सदस्य होंगे। तो ये तो कहीं ना कहीं आपका हो जाता है गलत। ठीक है, कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से केवल लोकसभा के आसीन सदस्य होंगे, तो ये आपका गलत हो जाता है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं और मंत्रीगण संसद के किसी भी सदन के सदस्य हो सकते हैं। ठीक है, तो पहला पॉइंट आपका हो जाता है गलत। और ये बात कही गई है आपकी पिछहत्तर तीन में, अनुच्छेद पिछहत्तर के तीन में जो है ये प्रावधान किया गया है। कैब केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निदेशाधीन कार्य करता है, तो ये भी आपका कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। ठीक है, ये जो है ऐसा नहीं करेगा। और अनुच्छेद पिछहत्तर पाँच के अनुसार नियुक्त मंत्री को किसी भी सदन का सदस्य होने पर कैबिनेट मंत्री जो है सचिवालय सीधे प्रधानमंत्री के अधीन होता है। ठीक है, तो दोनों ऑप्शन जो है आपके गलत दिए गए हैं। आपसे पूछा गया था सही कौन सा है, ऑप्शन में देख लेते हैं। तो ये दिखाया गया आपको, ना ही तो एक सही है और ना ही आपका दो सही है।
कथन ये दिया गया है, कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब वह राज्यसभा का सदस्य होने के लिए अहित हो जाता है। तो ये तो आपका कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा। जो राज्यसभा में आ जाता है यानी कि तीस साल की उम्र पूरी कर चुका हो और और भी जो है योग्यताएं होती हैं राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए, तो जो राज्यसभा का सदस्य बन सकता है वो उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र माना जाता है। कारण बताया गया है उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, तो ये भी कहीं ना कहीं आपका हो जाता है करेक्ट। और आपको बताना था सही उत्तर कौन सा है, तो चलिए देख लेते हैं सही उत्तर। तो यहाँ जो है ए और आर दोनों सत्य हो जाते हैं और आर का जो है ए का मान्य स्पष्टीकरण भी हो जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया था? किस अधिनियम के भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया था? तो ये हो जाता है चार्टर्ड एक्ट 1833 के अनुसार। ठीक है, चार्टर्ड एक्ट 1833 की जो धाराओं में सबसे महत्वपूर्ण धारा होती है सतासी ए, सबसे महत्वपूर्ण धारा हो जाती है सतासी। और इसमें क्या कहा गया था, इसमें चार्टर्ड एक्ट 1833 के अनुसार सबसे महत्वपूर्ण धारा हो जाती है सतासी। ठीक है, और इसके तहत कहा गया था किसी भी भारतीय अथवा क्राउन की देशज प्रजा को अपने धर्म, जन्म स्थान, वंशानुक्रम, वर्ण अथवा इनमें से किसी एक कारणवश कंपनी के अधीन पद अथवा सेवा के अयोग्य नहीं माना जाएगा। ठीक है, ये जो है कथन कहा गया था आपका चार्टर्ड एक्ट 1833 में, और इसका जो है यही हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, निम्नलिखित में कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? कौन हो जाएगा जो सदस्य नहीं था प्रथम अंतरिम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य? तो सी राजगोपाली इसके सदस्य हो जाते हैं, सी राजगोपालाचारी। राजेंद्र प्रसाद भी हो जाते हैं इनके सदस्य, और जगजीवन राम भी हो जाते हैं, लेकिन डॉक्टर राधा कृष्णन जो है ये इनसे संबंधित नहीं थे। ठीक है, कैबिनेट मिशन योजना का जो आधार था वो 24 अगस्त 1946 को घोषणा के आधार पर नवनिर्वाचित संविधान सभा ये 2 दिसंबर 1946 को भारत की अंतरिम सरकार का गठन यहाँ पर किया जाता है। कब किया जाता है? तो ये किया जाता है 2 दिसंबर 1946 को अंतरिम सरकार का यहाँ पर गठन किया जाता है। इसमें आप जाते हैं आपके जो शिक्षा मंत्री बनाए गए थे ये बनाए गए थे आपके राजगोपालाचार्य, और डॉक्टर जो राजेंद्र प्रसाद हैं इनको बनाया गया था खाद्य एवं कृषि मंत्रालय मंत्री, जगजीवन राम को बनाया गया था आपका यहाँ पर श्रम मंत्री। ठीक है, और जो आपके राधा कृष्णन है वो इस सरकार के सदस्य नहीं थे।
निम्नलिखित भारत के राष्ट्रपतियों में कौन दार्शनिक राजा अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? दार्शनिक राजा या फिर दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है भारत के राष्ट्रपतियों में से, तो ये जाना जाता है डॉक्टर राधाकृष्णन को। ठीक है, भारत के दूसरे राष्ट्रपति हो जाते हैं सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इनको दार्शनिक राजा या फिर दार्शनिक शासन के रूप में जाना जाता है। क्यों? क्योंकि वे एक प्रख्यात दार्शनिक और शिक्षाविद भी थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। कथन और कारण से क्वेश्चन दिया गया है और यहाँ बताना है आपको सत्य कौन सा है। कथन कहता है भारत का संविधान देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। जो हमारे देश का संविधान है वो आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, तो ये तो कहीं ना कहीं आपका हो जाता है करेक्ट। ठीक है, देश का संविधान आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। कारण कहा गया है इसको एक गृहीत संविधान कहा जाता है। कारण कहा गया है इसको एक गृहीत संविधान भी कहा जाता है, तो ये भी आपका कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा। इसको जो है गृहीत संविधान कहा जाएगा क्योंकि इसमें दूसरी क्योंकि इसमें जो है विभिन्न देशों के संविधान को तथ्य विचार ग्रहण किए गए हैं, तो एक गृहीत संविधान हो जाएगा, यानी इसने जो है सभी चीज़ें ग्रहण की हुई हैं। ठीक है, इस प्रकार से जो है दोनों कथन आपके यहाँ पर सही हो जाते हैं और दोनों सही हो जाते हैं तो ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु आर जो है एक सही स्पष्टीकरण नहीं माना जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा सैंतीस नंबर। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करेगा? तो राष्ट्रपति कर देता है ये आपका भारत के न्यायवादी की राष्ट्रपति करता है। नियंत्रण एवं महालेखक परीक्षक जो होता है उसकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा होती है और एक राज्यपाल को भी जो है, जो राज्य के राज्यपाल होते हैं उनकी भी नियुक्ति आपके राष्ट्रपति को ही करनी होती है। तो उपरोक्त सभी जो है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। भारत के जो न्यायवादी हैं वो हो जाते हैं अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार, ठीक है, इनको नियुक्त किया जाता है। जो हो जाते हैं नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक, तो इनको अनुच्छेद 148 के तहत जो है नियुक्त किया जाता है और एक राज्यपाल को जो है किया जाता है 155 के अनुसार। ठीक है, ये जो है आपको याद रखने 155 के अनुसार जो है राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल को नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व सूचना देना आवश्यक है? कितने दिन पहले बताना होता है राष्ट्रपति पर अगर आपको अभियोग लगाना पड़ेगा? ये प्रावधान किया गया है संविधान में।
तो ये बताना पड़ेगा आपको चौदह दिन पहले। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाना है, ठीक है, किसी भी तरह से चलाया जा सकता है। जब संसद का कोई भी सदन किसी पर आर जब संसद का कोई सदन इस पर आरोप लगाएगा तो उनको चौदह दिन पहले आपको ये बताना पड़ेगा और वो भी लिखित में बताना पड़ेगा, ठीक है। ये आपको देनी होगी यहाँ पर लिखित सूचना चौदह दिन पहले। भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? जो भारतीय संविधान है वो कौन सी नागरिकता प्रदान करता है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है एकल नागरिकता प्रदान करता है आपका भारत का संविधान, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये जो एकल नागरिकता ये कहाँ से ली गई है? तो ये ली गई है आपकी ब्रिटेन से, ठीक है। ब्रिटेन के संविधान से ली गई है आपकी एकल नागरिकता। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और नीचे दिए कूट से सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। सूची एक में आपके अनुच्छेद दिए गए हैं संविधान के अनुच्छेद, और दो में दिए गए हैं आपके विषय। कौन सा विषय किससे संबंधित हो जाएगा ये आपको बताना है। तो सबसे पहले बात की गई जो अनुच्छेद चालीस हो जाता है किससे संबंधित हो जाएगा? तो अनुच्छेद जो चालीस है ये हो जाता है कहीं ना कहीं ग्राम पंचायतों के गठन से। ये वनडे एग्जाम में काफ़ी ट्रेंड करता है क्वेश्चन, और कई बार देखा गया है वनडे एग्जाम में। अनुच्छेद चालीस हो जाता है ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित हो जाएगा। अनुच्छेद इकतालीस जो है ये काम करने के अधिकार से संबंधित हो जाता है। अनुच्छेद चवालीस ये हमने आपको बताया था दोनों जो है समान है, चार चार, तो ये कहीं ना कहीं समान नागरिक संहिता की बात करने वाला है, ठीक है। चार और चार ये समान हो जाता है तो समान नागरिक संहिता की ये बात करेगा। अड़तालीस जो है ये बात करेगा कृषि एवं पशुपालन के गठन की, ठीक है। ये हो जाता है आपका अनुच्छेद अड़तालीस, कृषि एवं पशुपालन के गठन की ये बात करता है। इस तरह से आपसे पूछा गया है सुमेलित, तो ए का एक हो जाएगा, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, और ये सब दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए में। यही हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट। भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है। भारतीय संविधान में जो राज्यों की संघ है संकल्पना को प्राप्त किया गया है, तो ये किया जाता है ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका के अधिनियम से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा।
भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन का आपको चुनाव करना है, दो कथन यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, तो ये तो करेक्ट हो जाता है, ये जो है संघ में है और संघ से जो है अलग होने का अधिकार इनको नहीं दिया गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है ये आपका हो जाता है करेक्ट। अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभिव्यक्ति स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलती है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा जो है कहीं ना कहीं गलत हो जाता है और आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो केवल एक हो जाएगा यहाँ पर आपका सही, और केवल एक दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है, ये आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए में आपका दिया गया है ये करेक्ट। इस सेट में आपको मिलने वाले हैं टोटल 150 क्वेश्चन और वो भी इंपॉर्टेंट वाले, ठीक है, जो आपकी परीक्षा में एज it is उठाकर पूछ लिए जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा हो जाएगा जो सही सुमेलित इनमें से नहीं है। बंदी प्रत्यक्षीकरण की बात करेंगे तो to have the body of हो जाता है, ठीक है, ये आपका हो जाता है सुमेलित। परमादेश ये वी कमांड से संबंधित हो जाएगा। प्रतिषेध की बात करेंगे टू बी सर्टिफाइड, तो ये आपका हो जाता है गलत। आपसे पूछा कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सी हो जाएगा जो इनमें से सुमेलित आपका नहीं दिया गया है। टू बी सर्टिफाइड उत्प्रेषण रिट के लिए प्रयुक्त शब्दार्थ है, ना कि प्रतिषेध रिट के लिए, ठीक है। और अधिकार परीक्षा ये हो जाता है वाई वॉट अथॉरिटी, ठीक है, ये भी आपका हो जाता है सही। यहाँ जो है कथन कारण से क्वेश्चन दिया गया है, 45 नंबर क्वेश्चन हो जाता है और ये कहा गया आपका कथन में भारत का संविधान देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, तो ये तो कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा, जो भारतीय संविधान है वो देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। कारण की बात करी गई है, इसको जो है गृहीत संविधान कहा जाता है, तो गृहीत संविधान तो इसको कहा जाएगा, ये भी आपका हो जाता है करेक्ट। दोनों आपके करेक्ट दिए गए हैं और दोनों करेक्ट हो जाते हैं आपके। ऑप्शन नंबर बी, ए और आर दोनों सत्य हैं, परंतु आर जो है एक सही स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है। ये जो है अलग बात करता है और ये अलग बात करता है, तो इसलिए जो है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में किस दशक में भारत की संसदात्मक व्यवस्था केंद्रीय से संघवाद की ओर खिसकी है? केंद्रीयता से, केंद्रीयता से संघवाद की ओर खिसकी है, तो ये हो जाता है 1980 के दशक में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है? सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है, तो ये शामिल किया गया है आपका अनुच्छेद 21 में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। विधि द्वारा जो स्थापित प्रक्रिया पदावली को उसी अर्थ में प्रयुक्त किया गया है।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है? भारतीय संविधान का हो जाता है कौन सा अनुच्छेद जिसके अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है? तो ये हो जाता है अनुच्छेद 312, इसके तहत किया गया है अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान, 312 ये हो जाता है। संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता के प्रारूप समिति का गठन कब किया था? प्रारूप समिति का जो गठन है वो कब किया जाता है? तो संविधान के प्रारूप पर जो है विचार करने के लिए संविधान सभा द्वारा, और ये किया जाता है आपका 29 अगस्त 1947 को, ठीक है। 19 अगस्त 1947 को संकल्प पारित किया गया था और doctor B doctor B R Ambedkar की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन भी किया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका 29 अगस्त 1947 को बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन आपका कर दिया जाता है। निम्नांकित अधिकारों में कौन से अधिकार भारत के सभी व्यक्ति को उपलब्ध नहीं है? सभी व्यक्ति को उपलब्ध नहीं है, ये आपको बताना है। और विधि के जो समक्ष समानता है ये सभी के लिए उपलब्ध हो जाती है। भेदभाव के विरुद्ध अधिकार ये केवल भारतीयों के लिए उपलब्ध हो जाएगा। देश भर में स्वतंत्र भ्रमण की जो स्वतंत्रता ये भी केवल भारतीयों के लिए उपलब्ध हो जाएगी। चुनाव लड़ने का अधिकार ये भी केवल आपका भारतीयों से संबंधित हो जाएगा, ठीक है। और आपसे पूछा गया था इनमें से जो है कौन सा अधिकार जो है भारत में सभी व्यक्तियों को उपलब्ध नहीं है, तो ये हो जाते हैं 2, 3 और 4, ठीक है, ये सभी को उपलब्ध नहीं है भारत में। और 2, 3, 4 दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर डी में, यही हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? कौन हो जाएगा जो एक मौलिक अधिकार नहीं है? उत्पीड़न के खिलाफ अधिकार ये मौलिक अधिकार हो जाता है। समान कार्य के लिए समान वेतन जो 44 में दिया गया अनुच्छेद, ये जो है एक मौलिक अधिकार नहीं है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। समान काम के लिए समान वेतन देना एक मौलिक अधिकार की श्रेणी में नहीं आएगा। कानून के समक्ष बराबरी ये एक मौलिक अधिकार हो जाता है और धर्म पालन की स्वतंत्रता का अधिकार ये भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत आ जाएगा। आपसे पूछा गया कौन सा नहीं है तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंधों के बारे में है? संविधान का हो जाता है कौन सा भाग, अध्याय संघ, और जो राज्य के भाग और अध्याय जो संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में है।
तो ये हो जाता है भाग ग्यारह और अध्याय एक, ठीक है, ये हो जाता है इंपॉर्टेंट भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंधों को ये दर्शाता है। भाग ग्यारह में दिया गया है आपका 200 अनुच्छेद 245 से 255 तक, ये आ जाता है आपका भाग ग्यारह। और इसमें जो है क्या है तो संघ और राज्यों के बीच जो विधायी संबंध है उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन नए राज्यों के निर्माण के बारे में सही नहीं है? नहीं है ये आपसे पूछा गया है। कुछ स्टूडेंट यहाँ कन्फ्यूज हो जाते हैं, आपको जो है ये अच्छे तरह से क्वेश्चन पढ़ना है सबसे पहले, उसके बाद आपको इसका आंसर लगाना है। तो यहाँ पूछा गया है नहीं है और यहाँ आपसे सही भी पूछा जा सकता था, तो यहाँ नहीं का आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 54, ठीक है, और देख लेते हैं एक एक करके सभी ऑप्शन को। संसद विधि द्वारा एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है, तो ये तो कहीं ना कहीं आपका हो जाता है करेक्ट। संसद जो है विधि द्वारा एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है। एक प्रकार की विधि में संविधान की पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन का प्रावधान होगा, ये भी कहीं ना कहीं आपका हो जाता है करेक्ट। इसके बाद एक प्रकार की विधि को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रायोजनों के लिए संविधान का संशोधन समझा जाएगा, तो ये कहीं ना कहीं आपका हो जाता है गलत। नए राज्यों के निर्माण के लिए विधि हेतु अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत विशेष प्रक्रिया में नहीं अपनाई जाती है, ठीक है, तो ये जो है नहीं अपनाई जाएगी, ये आपका हो जाएगा यहाँ पर गलत। इसके बाद दिया गया है आपका इस प्रायोजन के लिए विधेयक संसद में अब तक पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता जब तक इसे राज्य के विधानमंडल को निर्दिष्ट नहीं कर दिया जाएगा जिसके क्षेत्र सीमाओं या नाम पर इसका प्रभाव पड़ता है। तो ये भी कहीं ना कहीं आपका हो जाता है करेक्ट। आपसे पूछा गया था कौन सा इनमें से जो है सही नहीं है, तो केवल सी हो जाएगा जो आपका इसके बारे में सही नहीं है। अगला क्वेश्चन फिर से आ जाता है हमारा कथन और कारण से। भारत संघ नहीं है, तो ये गलत दिया गया है, भारत जो है संघ हो जाता है, ठीक है। भारत जो है एक राज्यों का संघ है और इनको इसके जो है कभी भी टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। कारण की बात करेंगे, किसी भी राज्य का क्षेत्र, सीमा, नाम उसकी सहमति के बिना भी परिवर्तित करने की शक्ति संघीय संसद को प्राप्त होती है, तो ये कहीं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपकी सभी परीक्षा के लिए, ठीक है। तो संसद के पास इतनी शक्ति होती है वो किसी भी राज्य से बिना पूछे उसकी क्षेत्र, सीमा, नाम में जो है बिना किसी की सहमति के उसको जो है परिवर्तित कर सकता है। तो आर जो है आपका सही हो जाएगा और ए आपका हो जाएगा गलत। और देख लेते हैं ये किस में दिया गया है। ए आपका गलत दिया गया है और आर आपका सही दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
भारतीय संसद, भारतीय संविधान की निम्न में से कई अनुसूचियों में कौन सी एक राज्यों के नामों की सूची तथा उनके राज्यों के क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? छप्पन नंबर हो जाता है हमारा क्वेश्चन और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा पहली जो अनुसूची होती है वो जो है राज्यों के नामों की सूची तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है। ये हो जाती है पहली अनुसूची। अगर दूसरी की बात कर लें तो दूसरी में हो जाता है जो संवैधानिक प्राधिकारियों के वेतन के बारे में यहाँ जो है उल्लेख किया गया है। तीसरी अनुसूची की बात करेंगे तो शपथ का प्रारूप हो जाता है तीसरी अनुसूची में। और अगर बात करेंगे चौथी अनुसूची की तो राज्यसभा में जो स्थानों का आवंटन है वो हो जाता है राज्यसभा की चौथी सूची के अंतर्गत। छप्पन का जो करेक्ट आंसर फिलहाल दिया गया है आपका option number A. Important question का ये टेस्ट चल रहा है और सारे जो है क्वेश्चन आपको दिए गए हैं सेलेक्टेड। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्ताव में नामे सम्मिलित नहीं था? 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन सा सम्मिलित नहीं है यह आपको बताना है। तो इसमें जो है बंधुत्वता आ जाती है, संप्रभु आ जाता है और समानता आ जाती है। लेकिन 1975 में आपकी जो अखंडता है वो जो है नहीं था, क्योंकि इसको जोड़ा गया है बाद में। और बाद में कब जोड़ा गया है? तो इसको जोड़ा गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत, और ये हो जाता है 1976 में। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये बनने वाला है, क्योंकि आपसे यहाँ कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। एक तो बन जाता है, तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी एक नंबर, दो नंबर जोड़ा जाता है आपका पंथ निरपेक्ष, तीन नंबर जोड़ा जाता है आपका अखंडता। ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके बनेंगे? तो यहाँ सबसे पहले बनेंगे इन तीनों को शब्दों को जोड़ा जाता है, तीनों शब्द आपको याद रखने हैं। किसके तहत जोड़ा जाता है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन हो जाता है। कौन से सन में हो जाता है? तो 1976 में हो जाता है। और हम यहाँ जो बात कर रहे थे वो कर रहे थे 1975 की, तो 1975 में जो अखंडता शब्द है ये नहीं था, 1976 में आ जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगर आप इन बातों को याद रखते हैं तो यकीन मानिए आप जो है पेपर को बड़े अच्छे से करके आएंगे। ठीक है, तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर फिलहाल हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। फिर से कारण और कथन से जो है क्वेश्चन आपका दिया गया है। 58 नंबर हो जाता है हमारा क्वेश्चन। भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक है, तो ये तो कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाएगा। अर्ध संघात्मक जो है भारत का जो संविधान है उसको जो है कुछ भी कहा जाता, उसको जो है अर्ध परिसंज्ञा कहा जाता है, और इसको जो है परिसंज्ञा किंतु प्रबल एकात्मक और केंद्र समर्थक भी कहा जा सकता है। तो पहला जो पॉइंट है ये आपका हो जाता है कहीं ना कहीं करेक्ट।
कारण की बात करेंगे तो भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है और ना ही एकात्मक है, तो ये भी जो है कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाता है, ठीक है। ना ही तो इसको संघात्मक कहा जा सकता है और ना ही जो है इसको एकात्मक कहा जा सकता है। तो यहाँ पर जो है दोनों ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाते हैं। ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है एक ही सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। फिर से एक क्वेश्चन आ जाता है हमारा कथन और कारण से। कथन और कारण से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन दिए जाते हैं आपकी परीक्षा में। क्यों दिए जाते हैं? तो ये ये दिए जाते हैं आपका जो समय है वो किल करने के लिए, आपका जो है समय ज़्यादा लगे, इसलिए जो है इस तरह के लेंथी क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं। और ये प्रैक्टिस सेट हमारा चल रहा है यूपीपीएससी और RO ARO के लिए, ठीक है। इसके अलावा सभी एग्जाम के लिए में जो है इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। और ये हो जाता है हमारा 59 नंबर। कथन है राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रक्त हैं। जो राजनीतिक दल होते हैं वो लोकतंत्र के जीवन रक्त होते हैं, बिल्कुल आपका करेक्ट माना जाएगा। और कारण की बात की गई है तो लोग खराब शासन के लिए सामान्यतः राजनीतिक दलों को कोसते हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। जब खराब शासन होता है तो राजनीतिक दलों को ही कोसा जाएगा, ठीक है। इस तरह से दोनों ऑप्शन जो है आपके यहाँ पर करेक्ट दिए गए हैं और ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है सही स्पष्टीकरण हो जाता है ए का, ठीक है। दोनों चीज़ें यहाँ आपको आपको याद रखनी है। राजनीतिक दलों का जो लोकतंत्र का जो जीवन रक्त उनको कहा जाएगा, क्योंकि उन्हीं के द्वारा जो है पूरे राज्य का शासन जो है चलता है। और राजनीतिक दल जो है लोकतांत्रिक प्रणाली के अंतर्गत चुनाव में भागीदारी, सरकार का निर्माण, नागरिकों में जो राजनीतिक सहभागिता होती है, जो सब्सिडी दी जाती है, जो काम करते हैं, सड़कें बनाई जाती हैं और प्रशिक्षण के अवसर प्रदान करते हैं, तो वो सभी जो है उसके अंतर्गत ही आ जाता है, ठीक है। और ये भी जो है सत्य खबर हो जाती है और ये भी जो है सत्य हो जाता है कि लोग जो है खराब शासन के लिए हमेशा राजनीतिक दलों को ही जो है जिम्मेदार मानते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं दिया गया है? तो ये नहीं दिया गया है। विचार की स्वतंत्रता का जो वर्णन है ये किया जाता है, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता का वर्णन भी किया जाता है, विश्वास की स्वतंत्रता का वर्णन भी किया जाता है भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं में। लेकिन आर्थिक स्वतंत्रता का जो है उसमें कहीं पर भी जो है वर्णन नहीं मिलेगा आपको देखने को। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का आपको चयन करना है। सूची एक में आपके अनुच्छेद दिए गए हैं और सूची दो में दिए गए हैं आपके प्रावधान, कौन सा किससे संबंधित हो जाता है ये आपको बताना है।
तो यहाँ बात करेंगे अनुच्छेद इकसठ के बारे में, किससे संबंधित हो जाता है। तो अनुच्छेद जो इकसठ है वो राष्ट्रपति पर जो है महाभियोग से संबंधित आपका होने वाला है, ठीक है। अनुच्छेद इकसठ ये राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाएगा। अनुच्छेद सड़सठ ख की बात करेंगे तो ये हो जाता है राष्ट्रपति को अगर हटाना है तो ये हो जाता है इससे संबंधित, ठीक है। अनुच्छेद सड़सठ ख हो जाएगा जो उपराष्ट्रपति को आपको हटाना पड़ सकता है। इसके बाद जो अनुच्छेद हो जाता है 94, तो ये जो है स्पीकर को हटाने के लिए होता है, ठीक है। स्पीकर को हटाने के लिए हो जाएगा आपका 94। और अनुच्छेद जो 90 है यानी 90 है, ये हो जाता है राज्यसभा के उपसभापति को हटाने से, ठीक है। इस तरह से आपका ए का दो हो जाएगा, ए का दो आपका दिया गया है इसमें भी और सी में भी दिया गया है। बी का हो जाता है तीन और बी का तीन आपका दिया गया है ऑप्शन नंबर सी में, और सी का चार हो जाएगा और डी का आपका एक हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। सी हो जाएगा यहाँ करेक्ट आंसर। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है। केंद्र सरकार को और राज्य सरकार को जो प्राधिकार है वो प्राप्त होता है कहाँ से? तो ये प्राप्त हो जाएगा भारतीय संविधान से। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। केंद्र और राज्य सरकार को जो प्राधिकार का स्रोत है वो भारत के संविधान से प्राप्त होता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? कौन सा सही हो जाएगा निम्नलिखित कथनों में से? तो भारतीय संविधान अध्यक्षतात्मक है, ये गलत हो जाएगा। भारत एक नाममात्र का राजतंत्र है, ये भी गलत हो जाएगा। भारत एक कुलीन तंत्र भी नहीं है, भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र माना जाता है, तो डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 63 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है, 64 नंबर हो जाता है आपका क्वेश्चन, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है अध्यक्षात्मक जो सरकार है वो भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है, ठीक है। और ये संसदात्मक सरकार हो जाती है, स्वतंत्र न्यायपालिका हो जाती है और संघात्मक सरकार भी मानी जाती है। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को आर और एक को ए कहा गया है। आपको बताना है इनमें से जो है सही उत्तर आपको चुनना है, कौन सा इनमें से करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति में निरंतरता एवं परिवर्तन के तत्व मूर्त रूप में पाए जाते हैं। तो ये तो कहीं ना कहीं आपका करेक्ट हो जाता है, ये मूर्त रूप में पाए जाते हैं निरंतरता और परिवर्तन के तत्व। कारण की बात की गई है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में निम्न राजनीतिक कार्यशैलियां जैसे आधुनिक शैली, परंपरागत शैली और संत शैली के तत्व समाहित होते हैं। तो ये भी आपका हो जाता है करेक्ट। तो दोनों करेक्ट हो जाते हैं, आई और आर दोनों सही हैं और आर जो है ए का सही व्याख्या भी करता है। ए हो जाता है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर।
निम्न में से किन उत्पादों को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? जीआई टैग दिया गया है आपको बाराबंकी हथकरघा को मिला था, मैनपुरी तारकशी को और संभल हॉर्न क्राफ्ट को भी मिल जाता है। तो इस तरह से सभी को मिल जाता है यहाँ पर आपका, और ये दिया गया है आपका उपरोक्त सभी आपके करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, जीआई टैग जो है इन सभी को आपका मिला है 2024 के स्टार्टिंग में। काला सागर अनाज पहल किन देशों की मध्यस्थता की गई है? काला सागर अनाज पहल किन देशों की मध्यस्थता से की गई है ये आपको बताना है। तो ये की जाती है तुर्की और संयुक्त राष्ट्र की जो है ये पहल हो जाती है, मध्यस्थता हो जाती है दोनों की। निम्नलिखित विकल्पों में से एशिया में कपास के प्रमुख उत्पादक देश कौन से हैं? कपास के प्रमुख उत्पादक देश कौन से हो जाएंगे? तो ये हो जाता है चीन, भारत और पाकिस्तान। ये एशिया में कपास के प्रमुख उत्पादक देश माने जाते हैं। ठीक है, और भारत में जो है विश्व में सबसे ज़्यादा कपास उत्पादक देशों में अग्रणी स्थान पर आपका भारत जो है माना जाएगा। ठीक है, ये हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। भारत के गुजरात राज्य में कपास का सबसे बड़ा उत्पादन होता है। ठीक है, भारत में कहाँ हो जाएगा? ये हो जाएगा गुजरात में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सहरिया जनजाति भारत के किस राज्य से संबंधित है? सहरिया जनजाति हो जाती है ये मध्य प्रदेश से संबंधित। 78 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा बी। सहरिया जनजाति मध्य प्रदेश के गुना, शिवपुरी और मुरैना जिलों में निवास करती है। निम्न में से कौन सी समिति केवल निचले सदन की है? कौन सी समिति हो जाएगी जो निचले सदन की है? और इस सेट में जो है काफ़ी क्वेश्चन आपको दिए गए हैं करंट के, जो हमने स्किप कर दिए हैं। ठीक है, स्किप कर रहे हैं हम जो करंट के क्वेश्चन हैं। फिलहाल दिखाया गया है क्वेश्चन नंबर 91 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है प्राकलन समिति। ठीक है, निम्न में से कौन सी समिति केवल निचले सदन की है? तो प्राकलन समिति जो है केवल निचले सदन की आपकी हो जाएगी। 3 अप्रैल 1950 को जो अनंतरिम संसद के प्रथम प्राकलन समिति के चुनाव के प्रस्ताव को स्वीकार किया गया था और 1950 को जो है समिति का चयन भी किया गया था प्राकलन समिति का। पोर्टफोलियो प्रणाली को संवैधानिक मान्यता किस अधिनियम द्वारा प्रदान की गई थी? पोर्टफोलियो प्रणाली को संवैधानिक जो मान्यता है वो प्राप्त की गई थी तो ये प्राप्त की जाती है आपकी भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के द्वारा, ठीक है। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 यूनाइटेड किंगडम की संसद का एक अधिनियम था जिसे पोर्टफोलियो प्रणाली पर कैबिनेट रन के रूप में कार्य करने के लिए भारत की कार्यकारिणी परिषद को बदल दिया था। ये हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फिर से जो है विचार करने के लिए आपको क्वेश्चन दे दिया गया है और आपको बताना है कौन सा इनमें से सही हो जाएगा। भारत का संविधान संघवाद, धर्मनिरपेक्षता, मौलिक अधिकार और लोकतंत्र को मूल संरचना के रूप में परिभाषित करता है। तो ये तो आपका जो है कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा। आधारभूत संरचना के घटकों को भारत के संविधान में स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया है, ठीक है, ये आपका हो जाता है गलत। न्यायिक समीक्षा की शक्ति का सिद्धांत मूल संरचना का हिस्सा है, तो ये कहीं ना कहीं आपका हो जाता है सही। और सही आपसे पूछा गया है तो केवल दो जो है ये आपका हो जाता है सही और केवल दो दिखाया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है, ये हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। वैश्विक नवाचार सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? वैश्विक नवाचार सूचकांक ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये किया जाता है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा वैश्विक नवाचार सूचकांक को जारी किया जाता है। अनुच्छेद 22 के अनुसार निम्नलिखित में से किस समूह को गिरफ्तारी और निरोध के संरक्षण का अधिकार है? गिरफ्तारी का और निरोध के संरक्षण का अधिकार है वो कौन सा हो जाता है? तो ये हो जाता है नागरिक और गैर नागरिक दोनों को ये अधिकार हो जाता है, ठीक है। ये हो जाता है अनुच्छेद 22 के तहत गिरफ्तारी या फिर हिरासत में लिए गए व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान करना। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक किया गया है? न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक कर दिया गया है, कौन सा अनुच्छेद वो हो जाता है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद 50, ठीक है। इसके तहत न्यायपालिका और कार्यपालिका को पृथक कर दिया गया है। ये हो जाता है अनुच्छेद 50 और संविधान का भाग हो जाता है 4। इसके तहत जो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों यानी डीपीएसपी का एक हिस्सा ये माना जाता है, ठीक है। इस तरह से भी आप इसको याद रख सकते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म या भाषा के आधार पर अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण और संवर्धन करता है? अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करेगा और उसका संवर्धन भी करेगा। तो ये हो जाता है अनुच्छेद 30, ठीक है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 30 जो है ये धर्म या फिर भाषा के आधार पर अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण और संवर्धन का जो अधिकार है उसका प्रावधान ये करता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर।
भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद के किसी भी सदन में किसी भी सदन से सांसदों की अपात्रता से संबंधित हो जाएगा? संसद में जो सदा सांसद होते हैं वो भी अपात्र हो जाते हैं, उनसे संबंधित कौन सा जो है अनुच्छेद हो जाएगा? तो उनसे संबंधित हो जाता है अनुच्छेद 102। ठीक है, अनुच्छेद 102 जो है ये संसद के किसी भी सदन के संसद सदस्यों की अपात्रता से संबंधित माना जाएगा। 104 की बात की गई है तो ये हो जाता है शपथ लेने या फिर प्रतिज्ञान करने से पहले जो योग्य न होने पर भी संसद में बैठने और मतदान करने के लिए दंड से संबंधित हो जाएंगे। इसके बाद अनुच्छेद 5 की बात करेंगे तो ये हो जाता है जो संसद और राज्य विधानमंडलों के सदस्यों को कुछ विशेष अधिकार और न्यायिक जांच में छूट प्रदान करता है, 105। ठीक है, और 106 भी देख लेते हैं तो ये हो जाएगा जो संसद के सदस्य हो जाते हैं उनके वेतन और भत्तों से जो संबंधित प्रावधान है वो किए जाते हैं आपके अनुच्छेद 6 में। निम्नलिखित में कौन सी भाषा संविधान की 8वीं अनुसूची का हिस्सा नहीं है? कौन सी भाषा है जो संविधान की 8वीं अनुसूची का हिस्सा नहीं है? तो ये हो जाता है अंग्रेजी भाषा। ठीक है, ये 8वीं अनुसूची का हिस्सा नहीं है। बाकी डोगरी, बोडो और संथाली ये सब जो है इसके हिस्सा हो जाती है। राज्य का मुख्य कार्यकारी प्रमुख होता है। राज्य का जो मुख्य कार्यकारी प्रमुख है वो कौन हो जाएगा? तो वो हो जाता है आपका राज्यपाल। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। राज्यपाल राज्य का मुख्य कार्यकारी प्रमुख होता है और राष्ट्रपति की तरह ही वह जो है नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। जिस तरह से राष्ट्रपति जो हमारे देश में रहते हैं लेकिन वो जो है केवल नाम मात्र के ही जो है प्रधान होते हैं, उसी तरह से राज्यपाल हो जाते हैं। ठीक है, वो भी नाम मात्र के ही होते हैं। 73वें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार पूर्ण पंचायती राज व्यवस्था स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा हो जाता है? पहला राज्य कौन सा हो जाएगा 73वें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार? तो ये हो जाता है Madhya Pradesh. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। मध्य प्रदेश राज्य को 73वें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार पूर्ण पंचायती राज व्यवस्था स्थापित करने वाला पहला राज्य बनने का गौरव प्राप्त है। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी करेक्ट हो जाएगा। किस अधिनियम ने गवर्नर जनरल को भारतीय लोगों के प्रतिनिधियों को अपनी विस्तारित परिषद में नामांकित करके कानून के काम में शामिल करने के लिए सक्षम बनाया था?
तो ये हो जाता है भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह इकसठ ने भारतीयों को कानून बनाने की प्रक्रिया से जोड़कर प्रतिनिधि संस्थाओं की शुरुआत की थी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 142 जो कभी-कभी खबरों में रहता है, वो किससे संबंधित हो जाएगा? 142 की बात हो रही है, वो किससे संबंधित हो जाता है जो बार-बार खबरों में रहता है? तो ये हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पूर्ण न्याय प्रदान करने के लिए किए गए उपायों के कारण। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा राज्य के नीति निदेशक तत्व सिद्धांतों में निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत जोड़ा गया है? कौन सा सिद्धांत जोड़ा जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन में? तो ये जोड़ा जाता है उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आपका हो जाएगा। ठीक है, संविधान में बयालीसवें संशोधन में तीन नए निदेशक सिद्धांत जोड़े गए हैं, जिसमें समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को भी जोड़ा गया था। नागरिकता अधिनियम 1955 निम्नलिखित पर या उसके बाद नागरिकता के निर्धारण से संबंधित हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 108 आपका ये हो जाता है। तो नागरिकता अधिनियम 1955 आपको बताना है, तो ये हो जाता है 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, नागरिकता अधिनियम 1955 संविधान के लागू होने के बाद नागरिकता के अधिनियम और हानि का प्रावधान ये करता है। ठीक है, और इसको जो है इसके प्रारंभ होने पर 26 जनवरी 1950 को भारत के नागरिक बन गए थे। ये जो है अधिनियम उन व्यक्तियों की पहचान करता है जो इसके प्रारंभ होने पर 26 जनवरी 1950 को भारत के नागरिक बन जाते हैं। निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत संसदीय सरकार का आधार सिद्धांत माना जाता है? आधार सिद्धांत माना जाता है कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है सामूहिक जिम्मेदारी। ठीक है, सामूहिक जिम्मेदारी के सिद्धांत का जो तात्पर्य है वो हो जाता है लोकसभा अविश्वास प्रस्ताव पारित करके वह पद से फिर वो हटा सकती है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ये सामूहिक जिम्मेदारी के अंतर्गत आ जाएगा। प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मज़ार कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित हो जाएगी इनकी मज़ार? तो ये हो जाती है बाराबंकी में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। बाराबंकी से 12 किलोमीटर दूर स्थित होती है देवा शरीफ में, जहाँ पर मेला लगता है। ठीक है, हाजी वारिस अली शाह की मज़ार पर।
प्रोटेम स्पीकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और आपको बताना कौन सा इनमें से हो जाता है सही। सही कथन आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। भारत का संविधान राज्यपाल को राज्य विधानमंडल में प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करने की शक्ति देता है, तो बिल्कुल ये तो कहीं ना कहीं आपका करेक्ट हो जाएगा। प्रोटेम स्पीकर की शक्तियां निर्वाचित स्पीकर की शक्तियों के साथ सहव्यापक नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं आपका गलत हो जाएगा। सहव्यापक जो है ये शक्तियाँ, ठीक है, होती हैं, ठीक है। और ये जो अनुच्छेद है ये कहता है यदि अध्यक्ष की कुर्सी खाली हो तो उसको पद के भरने के लिए कोई उपाध्यक्ष नहीं है और कार्यालय के कर्तव्यों का पालन भी जो है विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाएगा, ठीक है। इसलिए जो है प्रोटेम स्पीकर को नियुक्त किया जाता है। तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा केवल आपका एक, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। कथन और कारण से आपका क्वेश्चन दिया गया है। संसद अखिल भारतीय न्यायिक सेवाओं को छोड़कर नई अखिल भारतीय सेवाओं का निर्माण कर सकती है। यदि राज्यसभा घोषणा करते हुए एक प्रस्ताव पारित करती है और यह राष्ट्रहित में आवश्यक या फिर समीचीन है, तो ये तो आपका जो है कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा, ठीक है। कथन दो दिया गया है, राज्यसभा में इस तरह के प्रस्ताव को उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित होना चाहिए, तो दूसरा आपका जो है सही हो जाएगा। 112 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका ए आपका गलत हो जाएगा और बी सही। तो ये किस में दिया गया है, तो ये दिया गया है आपका कथन ए जो है गलत है और बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन दिया गया है, प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है आपका 29 जुलाई को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपसे पूछ लिया जाता है। पहला बाघ दिवस कब मनाया गया था, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। तो ये बनाया गया था 2010 में, ठीक है। ये पहला बाघ दिवस मनाया गया था और रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में बनाया गया था टाइगर समिट में। भारत सरकार ने वर्ष 2030 तक अक्षय ऊर्जा स्थापित करने की क्षमता को कितने गीगावाट तक विस्तारित करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? विस्तारित करने का जो लक्ष्य है वो निर्धारित किया है 2030 तक। तो ये हो जाता है 500 गीगावाट। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उच्च न्यायालय के कार्यवाहक न्यायाधीश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार आपको करना है। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश एक योग्य व्यक्ति को उच्च न्यायालय के कार्यवाहक न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करते हैं, तो ये तो आपका हो जाता है गलत, ठीक है। पहला पॉइंट जो है ये आपका गलत हो जाएगा। एक कार्यवाहक न्यायाधीश तब तक पद पर बना रहता है जब तक कि स्थायी न्यायाधीश अपना कार्यालय फिर शुरू नहीं कर देता है, तो ये हो जाता है आपका करेक्ट। ए आपका गलत है और दो आपका हो जाता है सही। और यहाँ जो है सही पूछा गया है आपसे, तो केवल दो हो जाता है यहाँ पर जो सही दिया गया है।
भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति निम्नलिखित में से कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो ये करता है राष्ट्रपति, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। और ये हो जाता है अनुच्छेद 126 के अनुसार। अनुच्छेद 126 के अनुसार भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति को ही करनी होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है, और यहाँ बताना है सही कथन इनमें से कौन सा हो जाएगा। सत्र न्यायाधीश के पास आजीवन कारावास और मृत्यु दंड सहित कोई भी सजा देने की शक्ति है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाएगा, कोई भी सजा देने की शक्ति यहाँ पर हो जाएगी। उसके द्वारा दी गई मृत्युदंड उच्च न्यायालय द्वारा पुष्टि के अधीन चाहे कोई भी अपील हो या फिर नहीं, तो ये भी कहीं ना कहीं जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। 119 के जो है दोनों आपके करेक्ट दिए गए हैं और दोनों करेक्ट हो जाते हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है, ये हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। ऑनलाइन पहल स्पाइस ई प्लस का लक्ष्य निम्नलिखित में किसके विस्तार का हो जाता है? इसका जो लक्ष्य है वो किसके विस्तार का हो जाता है? तो ये हो जाता है plus ease of doing business, ठीक है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से संबंधित ये हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के तहत सभी व्यक्तियों को उपलब्ध है? कौन सा अधिकार हो जाएगा जो सभी को उपलब्ध है? तो सभी को उपलब्ध होने वाला हो जाता है कानून के समान संरक्षण का अधिकार, ये जो है सभी को उपलब्ध हो जाता है भारतीय संविधान के तहत। क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित भाषाओं पर विचार करना है, ठीक है, और यहाँ जो है पांच तरह की भाषाएं आपको दी गई हैं, कन्नड़, संस्कृत, मलयालम, गुजराती और तेलुगु। क्वेश्चन क्या कहता है ये भी देख लेते हैं। तो उपरोक्त में से किसे सरकार द्वारा शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है? शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है इनमें से, तो कन्नड़ तो हो जाती है पहले से ही, संस्कृत भी हो जाती है, मलयालम भी हो जाती है और तेलुगु भी हो जाती है, लेकिन गुजराती जो है उसमें शामिल नहीं है, ठीक है, इसको जो है शास्त्रीय भाषा घोषित नहीं किया गया है। तो इस तरह से एक, दो, तीन और पाँच, चार वाले जो है आप एलिमिनेट कर सकते हैं। तो ये हो जाता है एक, दो, तीन और पाँच, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी में हो जाता है करेक्ट।
निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है? ग्राम पंचायतों को गठन का निर्देश देता है तो ये हो जाता है अनुच्छेद 40। कई बार जो है डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और अनुच्छेद 40 राज्य के नीति निदेशक तत्वों में से एक है और इसमें जो है पंचायतों के ग्राम गठन के लिए कदम उठाए जाते हैं। किस वर्ष से भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक प्रयोग के केंद्र सरकार ने प्रतिबंध लगाया है? किस वर्ष से लगाया है यूज प्लास्टिक के प्रयोग पर केंद्र सरकार ने प्रतिबंध? तो ये लगाया है वर्ष बाईस से। ऑप्शन नंबर हो जाता है आपका डी सही। धन विधेयक प्रस्तुत करने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही हो जाएगा? धन विधेयक की बात हो रही है, उसको प्रस्तुत करने के संबंध में कौन सा कथन सही हो जाता है ये आपको बताना है। तो इसमें जो है करेक्ट हो जाता है आपका, ये लोकसभा में जो है पेश किया जाता है धन विधेयक, ठीक है, यह लोकसभा में पेश किया जाता है, ये आपका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्ष करता है? कौन हो जाएगा जो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष हो जाता है जो संयुक्त अध्यक्ष, जो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। आपसे एक क्वेश्चन यहाँ से और बन सकता है, तो इसका जो प्रावधान है वो किस में दिया गया है? तो ये दिया गया है आपका अनुच्छेद 108 में, ठीक है, अनुच्छेद 108 में दिया गया है दोनों सदनों को संयुक्त बैठक का जो है प्रावधान इसमें किया गया है। संविधान के किस भाग में भारत के सर्वोच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है? संविधान का कौन सा भाग हो जाता है जिसमें सर्वोच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है भारत का? तो ये हो जाता है भाग पाँच, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। और भाग पाँच में अनुच्छेद 124 से लेकर 147 तक जो है सर्वोच्च न्यायालय के गठन, स्वतंत्रता, अधिकार क्षेत्र, प्रक्रियाओं से संबंधित ये हो जाएगा। कितना? 124 से हो जाता है 147 तक भाग पाँच में। बोन सम्मेलन से आप क्या समझते हैं? तो बोन सम्मेलन से प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण की जो अंतर सरकारी संधि है वो हो जाती है यहाँ पर, ठीक है, बोन सम्मेलन से संबंधित। 128 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है आपका ए।
निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है? राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित हो जाता है आपका अनुच्छेद इकसठ, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, राष्ट्रपति पर भी महाभियोग लग सकता है अनुच्छेद इकसठ के अनुसार, और राष्ट्रपति का जो है कार्यकाल भी समाप्त किया जा सकता है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? 130 नंबर हो जाता है हमारा क्वेश्चन, किसके द्वारा प्रकाशित किया जाएगा विश्व प्रेस सूचकांक को? तो ये जो ये जो प्रकाशित किया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा ये प्रकाशित किया जाएगा। और विश्व प्रेस सूचकांक जो है 2002 से रिपोर्टर्स एंड फ्रंटियर या फिर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रकाशित किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है, किसके द्वारा समाप्त की जा सकती है लोकसभा की बैठक? तो ये की जा सकती है स्थगन के द्वारा, सत्रावसान के द्वारा भी की जा सकती है और विघटन के द्वारा भी समाप्त की जा सकती है। इस तरह से ऑप्शन नंबर डी तो आपका करेक्ट जो है यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, लोकसभा की बैठक की समाप्ति तीनों तरह से आपको देखने को मिल सकती है। भारत के नियंत्रक एवं नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है, किसके द्वारा की जाती है ये आपको बताना है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति तो ये की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। और इसके अनुच्छेद की बात करेंगे तो ये हो जाता है 148 के तहत ही की जाती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 के तहत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आपका ये हो जाता है। निम्नांकित में से कौन भारतीय गणतंत्र का प्रमुख है? भारतीय गणतंत्र का प्रमुख कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है भारत का राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, भारतीय गणतंत्र का प्रमुख भारत का राष्ट्रपति माना जाता है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। ये किसके द्वारा कहा जाता है? बैंक की सुविधा अनुसार ये चेक अदा किया जाता है, किसका जो है कथन हो जाता है? तो ये कथन हो जाता है के टी शाह का। ठीक है, के टी शाह ने कहा था राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा एक अधिकार सभी व्यक्तियों को प्राप्त है? कौन सा एक अधिकार हो जाएगा जो सभी व्यक्तियों को प्राप्त हो जाएगा?
तो ये हो जाता है विधि के समान संरक्षण का जो अधिकार है वो सभी व्यक्ति को प्राप्त हो जाएगा। अनुच्छेद की बात करेंगे तो अनुच्छेद आ जाता है ये चौदह। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? प्रेस की स्वतंत्रता से जो संबंधित अनुच्छेद है वो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है अनुच्छेद उन्नीस। ये प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित हो जाता है अनुच्छेद उन्नीस। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र किसका प्रतीक है? जो राष्ट्रीय ध्वज है भारत का, वो चक्र जो है किसका प्रतीक है? तो ये हो जाता है न्याय का। जो चक्र है वो न्याय का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। भारतीय जो राष्ट्रीय ध्वज है उसमें सफ़ेद पट्टी जो है वो नीले रंग का चक्र उसके अंदर दिया गया है। और ये जो कहाँ से लिया गया है तो सारनाथ में जो है अशोक स्तंभ पर बने चक्र से ये लिया गया है। इसमें तीलियाँ भी पूछी जाती हैं तो चौबीस तीलियाँ जो है इसमें हो जाती हैं। निम्नांकित में से कौन विकास की प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है? विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है वो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है Fred W Rings. Option number A हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। विकास प्रशासन की अवधारणा से फ्रेड डब्ल्यू रिंग्स संबंधित हो जाएंगे। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि किस बात से भिन्न है ये आपको बताना है। तो ये भिन्न हो जाती है न्यायिक पूर्ण पूर्ण विलोकन जो कि प्रणाली से ये भिन्न हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है एक सार्वभौम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक गणतंत्र। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावनाओं में भारत को एक सार्वभौम, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक राज्य के रूप में घोषित किया गया है। भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के विशेष उपबंध किए गए हैं? अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के विशेष उपबंध किए गए हैं, तो ये किए गए हैं पांचवी में, ठीक है। पांचवी अनुसूची हो जाती है जिसमें ये सभी किए गए हैं। निम्नलिखित में कौन सा विषय समवर्ती सूची का हो जाता है? समवर्ती सूची का कौन सा विषय हो जाएगा? तो समवर्ती सूची का जो विषय है वो हो जाता है आपराधिक मामले, ठीक है। ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आ जाते हैं।
सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग करते हुए उत्तर का भी आपको चयन करना है। आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा। तो अनुच्छेद 124 की बात की गई है, ये किससे संबंधित हो जाएगा? अनुच्छेद 124, तो ये हो जाता है आपका संघीय न्यायपालिका से संबंधित। अनुच्छेद 5 की बात की गई है, ये हो जाता है नागरिकता से संबंधित, जो भाग दो में दिया गया है आपका, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ बावन ये आकस्मिक प्रावधान से संबंधित हो जाता है, यानी आकस्मिक प्रावधान का मतलब है ये आपातकाल से संबंधित हो जाएगा तीन सौ बावन। दो सौ पैंतालीस की बात की गई है तो ये संबंधित हो जाता है विधायी शक्तियों के वितरण से। इस तरह से जो है आपके करेक्ट हो जाएंगे। ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का हो जाता है हमारा चार। और क्या इस तरह से दिया गया है किसी में? ए का एक हो जाएगा, बी का दो, सी का तीन हो जाएगा और डी का आपका चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है ये सब चीज़ें। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है? ये सेट है हमारा और ये सेट हो जाता है हमारा एक सौ पचास इस क्वेश्चन इसको मिलने वाले हैं आपको, और ये हो जाता है हमारा आठ नंबर का प्रैक्टिस सेट। इससे पहले हमने सात टेस्ट करा दिए फुल लेंथ एक सौ पचास क्वेश्चन के। फिलहाल एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाता है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा अनुच्छेद तीन सौ बारह, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बारह के तहत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार कौन हो जाते हैं ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं बी एन राव। ये कई बार जो है वनडे एग्जाम में भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन का जो सदस्य है वो नहीं था, तो पैथिक लॉरेंस हो जाते हैं, स्टेफोर्ड क्रिप्स हो जाते हैं और ए बी अलेक्जेंडर भी हो जाते हैं, बट जो है विलियम वुड जो है उनके सदस्य नहीं थे, ठीक है। ए हो जाता है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन दिया गया है एक सौ अड़तालीस, ठीक है। कथन और कारण से आपका ये क्वेश्चन दिया गया है। तो सबसे पहले कथन देख लेते हैं। भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा हो गया, बिल्कुल ये करेक्ट हो जाएगा, सबसे लंबा और लिखित संविधान है भारत का, ठीक है। लंबा भी हो जाता है और लिखित संविधान भी भारत का ही माना जाएगा। और क्यों माना जाएगा? क्योंकि इसमें जो भाग है वो बाईस हैं, अनुच्छेद तीन सौ पचानवे हो जाते हैं और बारह अनुसूचियां भी इसमें शामिल हो जाती हैं, ठीक है। तो बाईस भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां शामिल हो जाएंगी, इसलिए लिखित हो जाएगा और सबसे बड़ा संविधान हो जाएगा भारत का।
कारण की बात की गई है, मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकन संविधान के मॉडल से लिया गया है। मौलिक अधिकार ये अमेरिकन से लिए गए हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपसे पूछा गया कौन सा सही है, तो ए और आर दोनों सही हैं, परंतु आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं करेगा, ठीक है, तो बी हो जाता है यहाँ पर करेक्ट आंसर। भारत सरकार अधिनियम 1919 को 19 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में आयोजित किया गया था? जो अंतिम निर्वाचन है वो किस वर्ष में आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था आपका 1945 में, ठीक है। भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का जो अंतिम निर्वाचन है वो 1945 में आयोजित किया गया था। निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म हो जाएगा जो सही सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। इधर आपके प्रावधान दिए गए हैं, इधर आपके स्रोत दिए गए हैं, ठीक है। तो मौलिक अधिकार जो है ये लिए गए हैं आपके संयुक्त राज्य अमेरिका से, बिल्कुल करेक्ट ये हो जाता है। राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं। केंद्र की जो अवशिष्ट शक्तियां हैं ये आपकी ऑस्ट्रेलिया से नहीं ली गई हैं। ये कहाँ से ली गई हैं केंद्र की अवशिष्ट शक्तियाँ? तो ये ली गई हैं कनाडा के संविधान से, ठीक है, कनाडा से ली गई हैं केंद्र की अवशिष्ट शक्तियाँ। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर आपका सुमेलित नहीं है। आपातकालीन की शक्तियाँ जो है ये हो जाती हैं आपकी जर्मनी से, ठीक है। तो आपसे पूछा गया था कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं है, तो सी हो जाएगा जो आपका सुमेलित इनमें से नहीं है। और चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है इसमें हमने आपको कराए हैं 150 क्वेश्चन और ये प्रैक्टिस सेट नंबर हो जाता है हमारा 8। इससे पहले हमने 7 प्रैक्टिस सेट आपको करा दिए हैं, वो भी फुल लेंथ के 150 क्वेश्चन के। और ये जो प्रैक्टिस सेट है ये आपका UPPCS RO ARO और उत्तर प्रदेश के जो अदर एग्जाम होते हैं, जो यूपी पीएससी के परीक्षाएं होती है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यूपीपीएससी और UPPCS जो है इसी तरह के क्वेश्चन जो है सभी परीक्षाओं में आपसे पूछता है। ठीक, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।